माइथन, दामुदर वैली वास्तुवरा संग्राम समिती के अध्यक्ष वासुदेव मातों ने माइथन के डाई केरिया स्थित समिती के प्रधान कारले में प्रेस कांफरेंस को सम्बोधित करते वे कहा कि आज तक डिवीजी के निर्मान में विस्थापित हुए लोगों के सा नियाय नहीं मिला डिवीजी के द्वारा आज तक कितने बार विस्थापितों के साथ समझोता करने के बाद विस्थापितों के साथ अन्याय करती आ रही है आज तक विस्थापित नौकरिय वं मुआवजा के लिए विस्थापितों के द्वारा दरजनों बार से अधिक बा आंधुरन करने के बाद भी जीला प्रशासनेवं विस्थापित तथा DBC प्रबंधन से कई दौर की वारता होने के बाद भी विस्थापितों के समस्याओं का निदान करने की दिशां में कोई सार्थक प्रयास आसं तक नहीं किया गया है इससे आक्रोशित होकर समीधी के बैनर तले विस्थापितों के द्वारा डीवीसी के शेत्र संख्याच्छे स्थेत प्रशासनिक भवन का अनिश्चित कालिन खेराव आगमी 20 सितंबर को विस्थापितों के द्वारा किया जाएगा। प्रेस्वार्ता में सुरेंद्रनात मुर्मू, सचिव, रविशंकर सेन, आयू बंसारी, बगाल मरांडी, बिनोग बिहारी हैंब्रम उपस्तित थें। कोलकत्ता मेनेजमेंट के साथ, मायथोन मेनेजमेंट के साथ बारता होता है, एक मिनुट्स बनता है जा आपको सोब काम किया जाएगा, लेकिन आज तो नहीं होगा। इसलिए तमाम विश्थापित निर्नोलिया, कोरो या मरोका लडाई लेके 20 तरिकों, 20 सेप्टेमबर, आठ बाज़े से अभिश को घेर लेंगे। इसके लिए जेल जाने पड़े, घोली खाने पड़े, हम लोग खाने के लिए त्यार है, हम लोग इसमें भी जोती नाए होगा, तो दुर्गा पुचा तक हम लोग बेठेंगे, अन्तिम में भूख और तल करके हम लोग मर जाएंगे। बारो जुलाइक को कोलकता सोदेश सचीप हम लोगों को बुलाया, उन्होंने बोला जे तीन माहिना के अंदर आप लोगों को जिन लोग पैसा लिया है, उन लोग को पाच लाग, जो नहीं लिया है, उसको पंदर लाग, बनाए अनु कमपा का, अनु जही सोब को पेमेंट किया जाएगा, उन भी दू माहिना पार हो गिया, यह भी तो नहीं हुआ, तो बार बार हम लोग कितना बैठेंगे, इस बोट्रक में सारा निर्न होगा, तो हम लोग उठेंगे, नहीं तो उहाँ पर मरत्य दम तक हम लोग बैठे लाग, आपका क्या नाम? मेरा नाम बासुदेव महतो, अधिच्चो, मायथन, एबंग गोकारो, चंदरपुरा, कोनार, तिलया, अब तो प्रभुजी प्योर फूड आ गया है धनबाद में, मिठाई, नमकीन, जाट, साथ इंडियन, चाइनी से लेकर साथ विक भोजुन तक, सब मिलेगा, प्रभु चलो, कुछ पियोर खाते हैं